हेलो दोस्तों, welcome to intelligent math channel. So आज के इस वीडियो में IIT JAM 2024 question no 06 को डिस्कस करेंगे। तो डिस्कस करने से पहले क्वेश्चन को एक बार रीड कर लेते हैं। For a positive integer n, let u of n equals to r bar belongs to Z and such that gcd of R n equals to 1, be the group under multiplication modulo n. So ये basically definition of U of n group. तो अगर मैं आपको एग्जाम्पल के मदद से बताऊंगा तो you to के अंदर सिर्फ एक ही एलिमेंट रहता है 1, क्योंकि 1 के साथ अगर gcd करेंगे 2 का तो वो 1 होता है। You three के अगर आप बात करेंगे तो you three के अंदर सिर्फ 1 और 2 एलिमेंट रहेगा, क्योंकि दोनों का gcd 3 के साथ 1 है। सिमिलरली you four के अंदर आपका जो एलिमेंट होगा 1 रहेगा, 3 रहेगा, इन दोनों ही एलिमेंट रहेगा क्योंकि इन दोनों का gcd 4 के साथ 1 है। यह है example of U N group. आप चाहे तो you five, you six, you seven ऐसे करके निकाल सकते हैं। तो आइए क्वेश्चन के फिर से रीड करते हैं। Then which one of the following statement is true. तो इन चारों में से कौन सा ऑप्शन सही है हमें निकालना है, क्योंकि ये एमसीक्यू का क्वेश्चन है। तो अगर आपको एक ऑप्शन सही मिल जाए तो बाकी ऑप्शन को आप ऐसे ही डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन ऑप्शन को पहले पढ़ लेते हैं। U five is isomorphic to you eight, you ten is isomorphic to you twelve, you eight is isomorphic to you ten, you eight is isomorphic to you twelve. यहाँ पर जो वर्ड है isomorphic, सो isomorphic का मतलब है किसी भी दोनों ग्रुप इंटरनल स्ट्रक्चर सेम है लेकिन दिखने में सिर्फ अलग है, तो इन दोनों ग्रुप को हम isomorphic बोलते हैं। जैसे कि मान लो ग्रुप का number of elements, number of elements कितने कितने हैं और ग्रुप का नंबर ऑफ एलिमेंट का ऑर्डर सेम है, ये सब सेम रहेगा दोनों ग्रुप का, then हम उस ग्रुप को isomorphic बोलेंगे। Number of sub group, number of normal sub group, ये सारा जो प्रॉपर्टी है isomorphic ग्रुप का सेम ही होता है। ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है। ये क्वेश्चन को मैं अगर आपको फॉर्मूला पता है, मैं यहाँ पर 5 फॉर्मूला लिख के रखा हुआ, अगर ये इनमें से पांचों फॉर्मूला आपको याद है तो ये क्वेश्चन आप चुटकी में सॉल्व कर सकते हैं। तो आइए फॉर्मूला को एक बार देख लेते हैं। तो ये फॉर्मूला को याद रखना हमेशा, you to जो होता है हमारा, you to identity group के साथ isomorphic होता है। U two square that means you four हमेशा जेड टू के साथ isomorphic होता है। नंबर 3 में अगर बोला है U two N, U two to the power N हमेशा isomorphic होता है Z two cross Z two to the power N minus two, जहां पर n greater than और इक्वल्स टू 3 है। एंड यू पी एन हमेशा isomorphic होता है Z P to the power N minus P to the power N minus one, जहां पर पी 2 नहीं है एंड पी कोई भी प्राइम है, क्योंकि ऑलरेडी 2 के लिए हमने ये फॉर्मूला डिफाइन करके रखा है, बाकी सारा जो प्राइम नंबर है उसके लिए ये फॉर्मूला डिफाइन होता है। और नंबर 5 बहुत ही एक इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, U N one into N two, इसको हम लिख सकते हैं U N one direct product U N two, अगर N one and N two का जी सी डी 1 है। इसका मतलब मैं अगर आपको एग्जाम्पल से बताऊं ना, सो you fifteen को हम लिख सकते हैं you five into you three, क्योंकि 3 और 5 दोनों का जी सी डी 1 है तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। लेकिन you four को हम कभी भी you two into you to में नहीं लिख सकते, क्योंकि 2 और 2 का जी सी डी 1 नहीं है, तो इसको हम नहीं लिख सकते। ये है हमारा ट्रिक, ये है हमारा जो क्वेश्चन। ये क्वेश्चन में ये सारा अगर आपको याद है तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है। तो आइए एक एक करके पूरा सारा निकालते हैं।
तो सबसे पहले you five को हम लिख सकते हैं U five to the power one, तो इसके में फॉर्मूला लगाएंगे Z two Z five to the power one minus Z five to the power one minus one, that means Z five to the power one minus one, that means Z four के साथ isomorphic. So U five basically isomorphic to Z four. Similarly U eight को हम लिख सकते हैं U two cube, that means U two cube को हम लिख सकते हैं isomorphic to Z two cross Z two to the power three minus two. So इस ये हो जाएगा जेड टू और ये हो जाएगा हमारा जेड टू ऑल्सो। लेकिन जेड फोर और Z two cross Z two ये दो एक दूसरे के साथ isomorphic नहीं है। आपको समझने की ज़रूरत है क्यों isomorphic नहीं है। देखिए जेड फोर एक साइक्लिक ग्रुप है क्योंकि जेड फोर के अंदर एक एलिमेंट चार ऑर्डर का है, लेकिन Z two cross Z two इस इनके पास जो हाईएस्ट एलिमेंट का ऑर्डर है वो दो है। तो ये ग्रुप साइक्लिक ग्रुप नहीं है, लेकिन ये ग्रुप साइक्लिक है, तो इसीलिए ये दोनों ग्रुप एक दूसरे के साथ isomorphic नहीं है। मैंने बोला isomorphic के मतलब सारा प्रॉपर्टी सेम होना चाहिए, अगर एक ग्रुप साइक्लिक है तो दूसरा ग्रुप भी साइक्लिक होना चाहिए। नेक्स्ट ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। यू टेन को हम लिख सकते हैं यू टू क्रॉस फाइव, क्योंकि टू और फाइव का gcd वन है तो हम इसको लिख सकते हैं U two cross U five. U two हम मैंने पहले ही बता दिया यू टू जेड वन के साथ isomorphic है, और you five अगर आप पहले जैसे फॉर्मूला के मदद से करेंगे ना तो you five हमने यहाँ पर लिखा है यू फाइव जेड फोर के साथ isomorphic है, तो मैंने इधर ही इसको पुट कर दिया, इधर ही इसको पुट कर दिया यू फाइव जेड फोर के साथ isomorphic. So basically U ten हमारा जेड फोर के साथ isomorphic है, एंड यू ट्वेल्व को हम लिख सकते हैं U two square into three, दो और तीन एक दूसरे के साथ को प्राइम है क्योंकि दो और तीन का gcd वन है, सो इसको हम तोड़ सकते हैं U two square into U two U three. U two square को लिख सकते हैं जेड टू इंटू जेड, और इसको हम लिख सकते हैं Z three three to the power one minus three to the power one minus one, that means इसको लिख सकते हैं जेड टू और इसको लिख सकते हैं Z three to the three minus one, that means Z two into Z two हम लिख सकते हैं। सो हमारा U twelve isomorphic to Z two cross Z two and and हमारा जो यू टेन है यू टेन जेड फोर के साथ isomorphic. सो ये भी सेम ऑप्शन ए के तरफ Z four Z two cross Z two के साथ isomorphic नहीं है क्यों। तो आइए ऑप्शन सी के तरफ आगे बढ़ते हैं। यू एट, यू एट को हम लिख सकते हैं Z two cross Z two, पहले जैसे मैंने लिख दिया। यू टेन को हम लिख सकते हैं जेड फोर, ये भी सेम ऑप्शन हो गया Z two cross Z two Z four के साथ isomorphic नहीं है क्योंकि एक ग्रुप साइक्लिक है एक ग्रुप साइक्लिक नहीं है, तो ये दोनों ग्रुप isomorphic नहीं है। सो आइए ऑप्शन डी के तरफ बढ़ते हैं। यू एट को हम लिख सकते हैं Z two cross Z two, U twelve को हम तोड़ सकते हैं U two square into three, that means U two square into U three, U two square को लिख सकते हैं Z two and U three को लिख सकते हैं, हम ऐसे लिख सकते हैं। तो ये basically Z two into Z two हो जाएगा। सो ये भी Z two into Z two and ये भी Z two into Z two, that means मैं हम बोल सकते हैं यू एट यू ट्वेल्व के साथ isomorphic है, that means इन दोनों का इंटरनल स्ट्रक्चर पूरा सेम है। So answer D is the correct answer. तो आइए एक बार देख लेते हैं। सो हमारा आंसर जो डी है U eight is isomorphic to U twelve, this is the correct answer. So मैं यहाँ पर लिख के भी रखता हूँ answer D is the correct answer. So thanks for.